हाई गाईज आम वर्शा और वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल तो गाईज आज अगें मैं आप लोग साथ शेयर करने वाली हूँ अगर इन में से आपको कोई भी टॉप पसंद आया और आप पर्चेस करना चाहते हैं तो मैं प्रोड़क लिंक डिस्क्रिप्शन वाक्स में दे दूँगी आप चेक आउट कर ली तेंगा तो चलिए वीडियो इस्टार्ट करते हैं बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपकीचिये एंड ऐसे ही आने वाले वीडियो को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो वीडियो स्टार्ट करते हैं सो गाइस यह मेरा फर्स्ट टॉप है अब देख सकते हो यह टॉप जो है मैंने 180 या 190 रूपीज में कुछ पर्चेस किया है मुझे प्राइस एक्चिली प्राइस याद नहीं है मैं इसक्रिंपर मेंजन कर दूँगी कि यह किस प्राइस में मैंने इसे पर्चेस किया है आइवन डेनिम जीन्स एंड कैजवल ब्रांड से है और जो तीनों भी प्रोडक्ट है यह मैंने एमिजन के एब बीबी स्टोर से पर्चेस किया है इस टाइप का या होजियरी कपड़े में टॉप मुझे पर्केस हुआ है इसका जो मटेरियल है या होजियरी टाइप का मट है इसमें स्लिउस में इस तरह की बेल स्लिउस मिलती है आइवन बेल स्लिउस भी नहीं बोल सकते इसको कुछ चुनट चुनट वाली स्लिउस दी गई है बेल स्लिउस जो होती है जो इससे पहले मैंने आप लोग साथ में टॉप शेर किये थे उसमें बेल स्लिउस दी गई थ इस तरह का short top है यहाद इसमें भी नेक वाला design मिलता है आप देख सकते हो बहुत simple सा top है and casual wear college going office going के लिए एकदम perfect है यहाद मुझे बहुत जादा पसंद आया इसका जो material है यहाद भी बहुत अच्छा material है इसमें अंदर में inners भी provide की गई है आप देख सकते हो इस तरह की इसमें dark blue color की inners दी गई है जिससे की hair top मुझे और भी अच्छा लगा एक बिल्कुर भी transparent नहीं लगता या loose loose नहीं लगता एकदम fitting का लगता है मैं आपको इसे wear करके दिखाती हूँ कि wear करने पर यहाद कैसा लगता है इस पर crop flower design बना गया है जो मुझे बहुत पसंद आया है इसे wear करके देखते हैं कि wear करने पर यहाद कैसा लगता है आपको फर्स टॉप कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और चलिए बढ़ते हैं अब सेकेंड टॉप की दरब सेकेंड टॉप मेरा कुछ कूरती जैसा है कूरती ही है यह इस तरह की यह कूरती है जो embroidery है यहाँ नेक में इसमें पुरा embroidery दिया गया है जो BBB जो स्रिष्ट्री ब्रांड के कपड़े मिलते हैं उस ब्रांड की है यह स्रिष्ट्री बांड की इसका actual price 900 है बट मुझे यह कुछ 300 वगेरे में मिली है मैं इसक्रीपर मेंशन कर दूंगी कि मुझे कितने में मिली है इसका जो material है कपड़े का बहुत अच्छा है इसमें कोई I mean side से कोई slits नहीं दी है पूरी pack कूरती है आप देख सकते हो इस तरह की तो यहाँ भी मुझे बहुत ज्यादा पसंद आई है इसका जो color combination है मुझे बहुत अच्छा लगा है इसका color combination आप देख सकते हो इंड सामने में इस तरह से यहाँ पे दोनों side packet मिलते है यह दोनों इसमें packet दिये गया है जो बहुत अच्छा look create करते हैं इंड packet के ऊपर इस तरह से embroidery दी गई है इसका जो neck design है यहाँ मुझे काफी पसंद आया मुझे बहुत अच्छा लगा इंड इसे मैंने extra small size में purchase किया है जो कि बहुत अच्छा मुझे fitting का आया है actually मुझे a size perfect आता है लेकिन अगर आप इसे purchase करते हो तो अपने size से एक size small में purchase कीजे तब जाकर यह अच्छे से fitting का होता है तो बहुत अच्छी कूरती है यहाँ एक मिनाट में देख लिए हाँ इसमें भी inner हमें provide करती है यह देखिए इस तरह का इसमें हमें inner मिलता है जो कि बहुत अच्छा है and celluless खूरता है यहाँ इसमें कोई sluze provide नहीं की गई है sorry इसमें sluze provide की गई है मैंने नहीं देखा था तो देखिए आप इस तरह की इतनी इसमें sluze provide की गई है so यह बहुत अच्छा है कि अगर आप slueless नहीं पहनते है तो आप इसमें sluze अटाच कर सकते है in 300 या 350 रूपिस में यहाँ पूरती बहुत ज्यादा affordable है क्यूंकि इसकी quality जो है बहुत अच्छी लगी मुझे तो चलिए इसे भी वियर करके देख लेते हैं कि वियर कमी पर यह भी कैसे लगती है तो गाइस दोनों टॉप आपको कैसे लगे आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइए और चलिए अब बढ़ते हैं थर्ड टॉप की दर तो यह है मेरा थर्ड टॉप जो कि वाइट में है वाइट कलर में है इसे भी मैंने एमेजॉन से पर्चेस किया है बट मैंने इसे एब बीबी स्टोर से पर्चेस नहीं किया है यह कुछ अमायरा ब्लांड से है इसे भी मैंने एक्सेस साइज में पर्चेस किया है तो इस तरह का यह टॉप है इस तरह का कुछ इसका लूप आता है आप देख सकते हो एंड वा प्रिंटिटी वर्क किया हुआ है में कि इतना है मुझे अच्छा लगा बहुत पसंद आया है सामने में इसमें जो बटन दी गई है यह ओपनेबल बटन है पूरी ओपन हो जाती है इसका जो material है यहाँ भी cotton material है इसे कुछ मैंने 300 या 400 के बीच में खरीदा है मुझे इसका actual price याद नहीं है मैं इसकी पर डाल दूँगी बट इसे वियर करने पर यहाँ बहुत अच्छा लगता है एकदम comfortable top है इसका जो material है यहाँ भी एकदम comfortable है सो चलिए मैं इसे भी वियर करके दिखाती हूँ कि वियर करने पर यहाँ भी कैसा लगता है तो फ्रेंड्स तीनों टॉप्स में से आपको कौन सार टॉप्स पसंद आया आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए अगर आपको इन में से कोई भी top अच्छा लगा हो और आप इसे purchase करना चाहते हो तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी आप चेक आउट कर लिजेगा चलिए मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स वीडियो में जब तक के लिए बाई थांक य। हूँ जब थांक य।